5 लाख सरकारी नौकरियों पर संकट, OBC सर्टिफिकेट रद्द, क्या आपकी नौकरी भी जाएगी? जाने कलकत्ता हाई कोर्ट के चौंकाने वाले फैसले की पूरी कहानी। पश्चिम बंगाल में पिछले कुछ दिनों से एक बड़ा मुद्दा सुर्खियों में है। कलकत्ता हाई कोर्ट के एक फैसले ने राज्य की राजनीति और सामाजिक ताना-बाना दोनों को ही हिलाकर रख दिया है। इस फैसले में हाई कोर्ट ने राज्य सरकार द्वारा 2010 के बाद जारी किए गए लगभग 5 लाख अन्य पिछड़ा वर्ग यानी OBC प्रमाण पत्रों को रद्द कर दिया है। यह फैसला उस वक्त सामने आया जब एक कैबिनेट मंत्री के बेटे द्वारा प्राप्त OBC प्रमाण पत्र को चुनौती दी गई थी। याचिकाकर्ता का दावा था कि मंत्री के बेटे वास्तव में OBC श्रेणी के अंतर्गत नहीं आते थे, फिर भी उन्हें गलत तरीके से प्रमाण पत्र जारी कर दिया गया। इस मामले की सुनवाई करते हुए कलकत्ता हाई कोर्ट ने पाया कि OBC प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया में व्यापक अनियमितताएं थी, जिसके कारण कई अयोग्य व्यक्तियों को प्रमाण पत्र मिल गए। यह फैसला गंभीर परिणामों वाला साबित हो सकता है। अनुमानतः 5 लाख से अधिक लोगों को प्रभावित करने वाला यह फैसला न केवल उनकी सरकारी नौकरियों और शिक्षा को खतरे में डाल सकता है, बल्कि सामाजिक न्याय के मुद्दे को भी उठाता है। आइए गहराई से समझते हैं इस फैसले की विभिन्न पहलुओं को। पश्चिम बंगाल में OBC आरक्षण। भारत में सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थाओं में आरक्षण प्रदान करने के लिए संविधान के तहत प्रावधान किए गए हैं। पश्चिम बंगाल में OBC समुदाय को सरकारी नौकरियों में 17% और शैक्षणिक संस्थानों में 27% आरक्षण प्राप्त है। OBC प्रमाण पत्र इन आरक्षणों का लाभ उठाने के लिए जरूरी दस्तावेज होते हैं। कब और कैसे हुआ विवाद? विवाद की शुरुआत एक कैबिनेट मंत्री के बेटे द्वारा प्राप्त OBC प्रमाण पत्र को लेकर हुई। याचिकाकर्ता का दावा था कि मंत्री का बेटा वास्तव में OBC श्रेणी में नहीं आता, फिर भी उसे गलत तरीके से प्रमाण पत्र जारी कर दिया गया। इस मामले को कलकत्ता हाई कोर्ट में चुनौती दी गई। हाईकोर्ट का फैसला। हाईकोर्ट ने अपनी सुनवाई में पाया कि OBC प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया में गंभीर अनियमितताएं थी। कोर्ट का मानना था कि कई अयोग्य व्यक्तियों को जांच प्रक्रिया में चूक के कारण प्रमाण पत्र दे दिए गए। इसी के आधार पर हाई कोर्ट ने 2010 के बाद जारी किए गए सभी OBC प्रमाण पत्रों को रद्द करने का आदेश दिया। फैसले के संभावित प्रभाव। यह फैसला दूरगामी परिणामों वाला साबित हो सकता है। अनुमानतः 5 लाख से अधिक लोगों को प्रभावित करने वाला यह फैसला न केवल उनकी सरकारी नौकरियों और शिक्षा को खतरे में डाल सकता है, बल्कि सामाजिक न्याय के मुद्दे को भी गंभीरता से उठाता है। सरकारी नौकरियां। माना जा रहा है कि जिन लोगों को OBC आरक्षण के तहत सरकारी नौकरियां मिली हैं, उनके पद खतरे में पड़ सकते हैं। यदि उनके पास रद्द किए गए प्रमाण पत्र के अलावा कोई वैध प्रमाण पत्र नहीं है, तो उन्हें अपनी नौकरियां खोनी पड़ सकती हैं। शिक्षा। इसी तरह जिन छात्रों को OBC आरक्षण के आधार पर शैक्षणिक संस्थानों में दाखिला मिला है, उनके भविष्य को भी संकट का सामना करना पड़ सकता है। यदि हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती नहीं दी जाती है और कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं की जाती है, तो उन्हें अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ सकती है। सामाजिक न्याय। यह फैसला सामाजिक न्याय के मुद्दे को भी सामने लाता है। OBC आरक्षण का उद्देश्य हाशिए के समुदायों को सशक्त बनाना और उन्हें सरकारी नौकरियों और शिक्षा तक समान पहुंच प्रदान करना है। रद्द किए गए प्रमाण पत्रों में से कई वास्तविक रूप से पात्र OBC उम्मीदवारों के हो सकते हैं। इस तरह यह फैसला योग्य उम्मीदवारों को आरक्षण का लाभ उठाने से वंचित कर सकता है। राजनीतिक प्रतिक्रिया। यह फैसला राज्य की राजनीति में भी हलचल मचाने वाला साबित हुआ है। विपक्षी दलों ने सत्तारूढ़ दल पर जमकर हमला बोला है। उनका आरोप है कि सरकार ने OBC समुदाय के हितों की रक्षा करने में विफल रही है, जिसके कारण यह स्थिति उत्पन्न हुई है। वहीं सत्तारूढ़ दल का कहना है कि वे हाई कोर्ट के फैसले का अध्ययन कर रहे हैं और आगे की कार्रवाई पर विचार कर रहे हैं। ममता बनर्जी। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस फैसले का कड़ा विरोध किया है। उन्होंने कहा कि वह हाईकोर्ट के आदेश को स्वीकार नहीं करेंगी और OBC आरक्षण जारी रहेगा। उन्होंने इस फैसले को भाजपा का षड्यंत्र करार दिया और दावा किया कि यह भाजपा शासित राज्यों में लागू नीतियों के बारे में बात नहीं करता है। विपक्षी दल। विपक्षी दलों ने सत्तारूढ़ दल पर जमकर हमला बोला है। उनका आरोप है कि सरकार ने OBC समुदाय के हितों की रक्षा करने में विफल रही है, जिसके कारण यह स्थिति उत्पन्न हुई है। उन्होंने दावा किया कि सरकार की लापरवाही के कारण ही फर्जी प्रमाण पत्र जारी हो सके। आगे की राह। यह फैसला अभी अपनी प्रारंभिक अवस्था में है। यह संभव है कि प्रभावित व्यक्ति हाईकोर्ट के फैसले को उच्च न्यायालय में चुनौती दे। इसके अलावा राज्य सरकार भी इस मामले में हस्तक्षेप कर सकती है। संभावित समाधान। कुछ संभावित समाधानों में शामिल हैं राज्य सरकार को पश्चिम बंगाल पिछड़ा वर्ग कल्याण आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी के अनुसार OBC की एक नई सूची तैयार करने का निर्देश देना। इस सूची को विधानसभा की मंजूरी के लिए प्रस्तुत किया जा सकता है। एक बार मंजूरी मिल जाने के बाद नए सिरे से OBC प्रमाण पत्र जारी किए जा सकते हैं। हाईकोर्ट के आदेश में संशोधन की मांग करना, जिससे उन लोगों को राहत मिल सके जिन्हें पहले से ही सरकारी नौकरियां या शैक्षणिक संस्थानों में सीटें मिल चुकी हैं। निष्कर्ष। कलकत्ता हाई कोर्ट का यह फैसला पश्चिम बंगाल में एक ज्वलंत मुद्दा बन गया है। इस फैसले के दूरगामी परिणाम हो सकते हैं और यह राज्य की सामाजिक, शैक्षणिक और राजनीतिक परिस्थिति को भी प्रभावित कर सकता है। आने वाले समय में यह देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या कार्रवाई होती है और क्या कोई समाधान निकाला जा सकता है जो वास्तविक रूप से पात्र OBC उम्मीदवारों के हितों की रक्षा करे। अतिरिक्त जानकारी। भारत में OBC समुदाय की जनसंख्या लगभग बावन प्रतिशत है, लेकिन सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में उनका प्रतिनिधित्व बहुत कम है। OBC आरक्षण का उद्देश्य इस असमानता को कम करना है। पश्चिम बंगाल में पिछले कुछ वर्षों में OBC प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया में अनियमितताओं के आरोप लगते रहे हैं। यह फैसला OBC प्रमाण पत्र जारी करने की प्रक्रिया में सुधार लाने की आवश्यकता को भी रेखांकित करता है। ऐसी प्रक्रिया होनी चाहिए जो पारदर्शी और जवाबदेह हो। The khabardar news अपने पाठकों को सलाह देता है कि वे इस मामले से जुड़े किसी भी विकास पर बने रहें। हम इस कहानी पर तब तक नजर रखेंगे जब तक कोई ठोस समाधान नहीं निकल आता।